आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं how to speed up Windows 10 and Windows 11 PC। तो किस तरह हम अपने माइक्रोसॉफ्ट विंडोज़ की स्पीड को इंक्रीज़ कर सकते हैं, यानी कि अपने PC की स्पीड को इंक्रीज़ कर सकते हैं। सबसे पहले हमने सर्च में आना है और यहाँ पर टाइप करना है CMD। जैसे ही हम यहाँ पर CMD टाइप कर लेंगे, टॉप पर हमने फाइंड करना है रन एज एडमिनिस्ट्रेटर। इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो ये ब्लैक विंडो हमारे पास अपीयर होगी। यहाँ पर हमने एक कमांड टाइप करनी है जिससे हमारे PC की स्पीड काफ़ी फास्ट होने वाली है। यहाँ पर हम देख सकते हैं S F C slash scan no, तो यहाँ पर हमने ये कमांड टाइप करके इंटर करना है। जैसे हम इसको इंटर कर देंगे प्रोसेसिंग ऑटोमेटिकली कंटिन्यू रहेगी। यहाँ पर हमने जस्ट 15 मिनट वेट करना है, 15 से 20 मिनट भी लग सकते हैं। तो जैसे ये प्रोसेस कंप्लीट हो जाएगा, यानी कि 0 टू 100 हो जाए, तो आपने क्या करना है, अपने PC को रीस्टार्ट करना है। तो यहाँ पर हम देख सकते हैं जो हमारी प्रोसेसिंग है वो कंटिन्यू हो चुकी है। इसके बाद आपने अपने PC को रीस्टार्ट करना है जैसे ये 100 हो जाए, और बैक आपने रन कमांड में आना है और एडमिनिस्ट्रेटर में आना है और इस ब्लैक विंडो में एक और कमांड टाइप करनी है। जैसा कि हम यहाँ पर देख सकते हैं D I S M slash online slash clean up dash image, तो ये हमने टाइप करना है। जैसे ही हम डैश इमेज करेंगे इसके बाद फिर हमने स्पेस देनी है। स्पेस करने के बाद स्लैश टाइप करना है और यहाँ पर हमने रीस्टोर हेल्प, तो रीस्टोर हेल्थ आपने यहाँ पर टाइप करना है। तो जैसे ही हम ये काम कर लेंगे इसके बाद आपने यहाँ पर इंटर प्रेस करना है, तो प्रोसेसिंग ऑटोमेटिकली कंटिन्यू रहेगी। जैसे आपने पहली कमांड में किया है, यहाँ पर भी आपने 15 मिनट वेट करना है। तो जैसे ही 15 मिनट पूरे हो जाएंगे तो यहाँ पर आपका जो प्रोसेस है वो कंप्लीट हो जाएगा, यानी कि जो इसकी परसेंटेज है वो 0 टू 100 जो है वो कंप्लीट हो जाएगी। जैसा कि हम देख सकते हैं परसेंटेज कंप्लीट हो चुकी है। जस्ट हमने यहाँ पर वेट करना है, बहुत ही सिंपल सा काम है। आपके पास इंटरनेट का होना ज़रूरी है। ये करने के बाद आपने अपने PC को स्टार्ट के बटन पर क्लिक करके रीस्टार्ट करना है, जिससे क्या होगा, हमारे PC की स्पीड काफ़ी फास्ट होने वाली है।